Hi guys, welcome to online Gurukul. Guys, जैसा कि आप सभी को इंतजार था, आज पाँच तारीख है और SSC MTS के जो आपकी स्कोर कार्ड था वो आपको शो होने वाला था। जैसा कि ये राइटअप निकला था, जब SSC MTS का रिजल्ट आपका निकला था तो उस समय आपको बताया गया था कि पाँच तारीख के आपके मार्क्स अपलोड हो जाएंगे। तो अगर आप वो अपने मार्क्स चेक करना चाहते हैं तो आज आप चेक कर सकते हैं। आयोग ने जस्ट अभी थोड़ी देर पहले आपके मार्क्स अपलोड कर दिए गए हैं। ऑल्दो जो SSC की जो वेबसाइट है वहाँ पर आपको शो नहीं कर रहे हैं इस समय, लेकिन मैं आपको तरीका बताऊँगा आप कैसे देखें, कैसे आप अपने मार्क्स को देख सकते हैं। SSC के आप मेन वेबसाइट पर जाएंगे S S C dot N I C dot in, वहाँ पर जाके आप नीचे देखेंगे तो यहाँ पर कोई नोटिफिकेशन नहीं आई है, ठीक है। देखिए तीस अक्टूबर तक वही लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपकी है जो तीस अक्टूबर को अपलोड की गई थी मार्क्स की और राइटअप की। लेकिन आप क्या करेंगे, सबसे पहले जो यहाँ पर आप राइट कॉर्नर में आप देखेंगे, यहाँ पर जब आपने रजिस्ट्रेशन किया होगा, जिस समय आपने SSC का रजिस्ट्रेशन किया होगा तो SSC की कोई भी एग्जाम होती है वहाँ से आप इनको एक्सेस कर सकते हैं, एप्लीकेशन भर सकते हैं। सेम वही जो लॉगिन आपको दिख रहा है यहाँ पर, इस जगह पे देखिए, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप गाइड करूँगा। लॉगिन, लॉगिन यहाँ पर जाके आप अपना लॉगिन यूज़र आईडी और पासवर्ड आप अपना वो डालेंगे। जैसे ही आप यूज़र आईडी और पासवर्ड इसमें डालेंगे तो उसके बाद क्या होगा आपको, ये देखिए इस साइड इस तरीके से जो आपको लॉगिन आए मिलेगी यहाँ पर। यहाँ जब मेन वेबसाइट के ऊपर जाएंगे, यहाँ पर लॉगिन है, आपका यूज़र नेम, पासवर्ड और जो ये आपका कैप्चा है वो आप डालेंगे। सारी चीज़ें, यूज़र नेम आपका होगा, पासवर्ड हो गया, आपका कैप्चा हो गया। कैप्चा डाल के जैसे ही आप इसको लॉगिन करेंगे तो थोड़ी देर बाद में आपकी SSC का जो मेन विंडो खुल जाएगा। ये देखिए welcome है। यहाँ पर आपको पता होगा, शायद कई लोगों को नहीं पता होगा, एक बार वन टाइम रजिस्ट्रेशन SSC के ऊपर होता है, उसके बाद SSC की जितनी भी एग्जामिनेशन निकलती हैं, चाहे वो एमटीएस निकले, चाहे वो सीएचएसएल, सीजीएल, कुछ भी निकले, वॉटेवर जो भी SSC आपको कंडक्ट कराएगी उसका पूरा एक साथ डाटाबेस होता है। वो फिर क्या होगा, जब आप दोबारा फॉर्म भरेंगे ना तो आपको केवल थोड़ी ही समस्या होगी, यानी प्रीवियस जितना भी डाटा होगा वो आपका सेव होगा जब कोई नया आप फॉर्म भरना चाहेंगे। ये देखिए इसमें दिया हुआ आपका कि लेटेस्ट नोटिफिकेशन है, सब कुछ स्टेनोग्राफर सी के लिए यहाँ पर सारी कुछ चीज़ें दी गई हैं जो करंट में आपकी लेटेस्ट नोटिफिकेशन चल रही होंगी या जो भी आपको न्यूज़ आएगी सब इसमें आपको मिल जाएगी। इसी में आपने जो भी एप्लीकेशन भरी हुई है, लेट कंसीडर यहाँ कॉलम में आप चेक करके देखेंगे तो क्या क्या आपने, जैसे कि एसआई का मान लीजिए लेट कंसीडर मैंने यहाँ पर भरा हुआ, सब इंस्पेक्टर का एसआई का भरा हुआ, सीजीएल का भरा हुआ है, जो भी आपने जब भी भरा हुआ आपको रजिस्ट्रेशन नंबर के हिसाब से सारी डिटेल आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। यहीं पर आपका तीसरा कॉलम रिजल्ट ऑब्लिक मार्क्स का है, इस जगह पर आपको जाके देखेगा जो करंट में लिंक एक्टिवेट होगा वही यहाँ पर शो होगा। यहाँ पर जैसे यहाँ पर ये देखिए आप रिजल्ट ऑब्लिक मार्क्स कॉलम में आपको सिलेक्ट एग्जामिनेशन है और रजिस्ट्रेशन नंबर ऑटोमेटिक आपका आ जाएगा। इस जगह पर आप सिलेक्ट एग्जामिनेशन वाले कॉलम में आप क्लिक करोगे तो इस समय करंट में देखिए आपको शो करेगा क्या है, मल्टीटास्किंग नॉन टेक्निकल स्टाफ। यहाँ पर आप क्लिक करके जैसे ही आप सबमिट का बटन दबाओगे उसके बाद में आपको यहाँ पर आपका रिजल्ट शो कर देगा। चूंकि मैंने एमटीएस का एग्ज़ाम नहीं भरा था इसलिए, ठीक है, इस चीज़ को मैंने नहीं किया था और एमटीएस के लिए तो मेरा शो नहीं कर रहा। अगर लेट कंसिडर मैंने एग्ज़ाम दिया होता और मैंने एमटीएस का फॉर्म भरा होता तो डेफिनेटली यहाँ आपके मार्क्स हो जाते हैं, ठीक है। तो ये क्या लिख के बता रहा है आपका, your details are not available, please share correct exam name. इसका मतलब अगर आपने नहीं दिया तो ये मैं आपको तरीका बता रहा हूँ कि लिंक एक्टिवेट होने का आप इंतज़ार मत कीजिए।
इस प्रकार से आप, इस प्रकार से जैसे मैंने आपको दिखा दिया SSC की मेन वेबसाइट पे जाके क्या है उसका address S S C dot N I C dot in, उसको जाके जो यहाँ पर राइट कॉर्नर के ऊपर आपका लॉगिन होता है वहाँ पर आप अपने रजिस्ट्रेशन नंबर, यहाँ पर आप रोल नंबर मत छोड़ दीजिए, आपने जो इनिशियली फर्स्ट टाइम रजिस्ट्रेशन किया होगा उस रजिस्ट्रेशन से आप वहाँ से उसके और पासवर्ड से आप लॉगिन कर सकते हैं। उसके बाद आपको ये रिजल्ट ऑब्लिक मार्क्स का कॉलम आएगा, यहाँ जाके आप अपने टायर टू टायर वन दोनों के मार्क्स यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये मैंने आपको तरीका बता दिया, इस तरीके से आप कर लीजिए, क्योंकि अभी वहाँ पर मेन आपको नोटिफिकेशन नहीं आया, इसीलिए शायद प्रॉब्लम क्रिएट हो रही होगी और आपको सब कई लोगों को पता नहीं होगा, लेकिन मार्क्स अभी SSC ने जस्ट 10 या 15 मिनट पहले अपलोड कर दिए गए हैं। तो I hope आप सभी लोग अपने मार्क्स देख के जो भी जिनका काफ़ी परेशान हो रहे थे कि मेरे कितने मार्क्स आए मैं कैसे चेक करूँगा, तो मैंने आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप तरीका बता दिया है। तो वहाँ से आप देखिए इसको और उसके बाद में जैसे भी आपके मार्क्स हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हैं। और अगर फिर भी फर्दर कोई आपको समस्या होती है तो प्लीज़ क्या करेंगे आप इमीडिएटली कमेंट बॉक्स में आप मुझे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, तो जिसका जवाब मैं आपको रिप्लाई दे दूँगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।